नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। Box Office पर laal singh chaddha फ्लॉप होने से Aamir Khan है सदमे में, तो वहीं दूसरी तरफ डिस्ट्रीब्यूटर ने भी Aamir Khan से मांगे हैं पैसे। आपको बता दें कि जिस तरीके से laal singh chaddha, जिसकी कोई उम्मीद भी नहीं थी, यानी कि Aamir Khan को लेकर जिस तरीके से बयानबाजी की जा रही है कि Aamir Khan को उम्मीद भी नहीं थी कि फिल्म जो है उसको लेकर इतना ज्यादा बुरा रिस्पॉन्स आएगा जनता की तरफ से। जनता जिस तरीके से कर रही है laal singh chaddha का Boycott, तो जहां तमाम इन चीजों को लेकर Aamir Khan है सदमे में, तो वहीं दूसरी तरफ फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर्स ने मांगे हैं फिल्म मेकर्स, यानी कि Aamir Khan से मुआवजा मांगा गया है डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से और Aamir Khan को देना होगा अब डिस्ट्रीब्यूटर्स को मुआवजा, क्योंकि आपको बता दें कि इस फिल्म में काम करने के साथ साथ Aamir Khan इस फिल्म के को प्रोड्यूसर भी हैं और इसीलिए उन्होंने इस बात की जिम्मेदारी उठाई थी फिल्म को हिट कराने की और तमाम चीजों को लेकर आज जिम्मेदारी Aamir Khan की बनती है और इसीलिए डिस्ट्रीब्यूटर्स ने भी फिल्म मेकर्स और Aamir Khan से मांगा है मुआवजा, जिसकी भरपाई भी Aamir Khan को करनी होगी। इसी के साथ अगर हम बात करें Aamir Khan के सदमे वाली बात की, तो आपको बता दें कि Aamir Khan की पूर्व पत्नी यानी कि किरण राव का भी laal singh chaddha को लेकर बयान सामने आया है और उन्होंने ही इस चीज का जिक्र किया है कि किस तरीके से आज laal singh chaddha के फ्लॉप होने के बाद Aamir Khan सदमे में पहुंच चुके हैं, जिसकी उन्हें कुछ उम्मीद भी नहीं थी और पता भी नहीं था कि किस तरीके से ये फिल्म का हाल जो है वो इस तरीके से हो सकता है। यानी कि आज Aamir Khan की पूर्व पत्नी किरण राव को भी आज Aamir Khan की चिंता हो रही है, जिस तरीके से वो सोशल मीडिया पर आकर इस तरीके से बातें कर रही हैं। उनका ये बयान सामने आया है जिस पर उन्होंने खुद ही ये तमाम चीजों का उल्लेख किया है कि Film Flop होने के बाद Aamir Khan पहुंच चुके हैं सदमे में, यानी कि यह बड़ा झटका अभी तक Aamir Khan की फिल्म फर्दों पर लग चुकी है। चार दिन फिल्म को लगे हुए हो चुके हैं, पर उसके बावजूद भी जनता जो है वो जमकर Boycott कर रही है laal singh chaddha का और यही बड़ा कारण है कि चौथे दिन भी laal singh chaddha की कमाई महज सैंतीस करोड़ रुपए रही, जो कि काफी ज्यादा कम है। पचास करोड़ का भी आंकड़ा नहीं पार कर पाई है Aamir Khan की फिल्म laal singh chaddha, जो कि एक बड़ा विषय बन चुका है, एक चिंता का विषय बन चुका है अब Aamir Khan के लिए, क्योंकि इस फिल्म को देखने के लिए पहले Aamir Khan की तरफ से विनती की गई और कहा गया कि मेरी फिल्म को देखिए, अगर मेरी Film Flop हो गई तो मुझे मेरा दिल टूट जाएगा, मैं इन बातों को लेकर टेंशन में हूं। और आज भी यही चीजें सामने आ रही हैं कि अब Aamir Khan है सदमे में, क्योंकि आपको बता दें कि आज अगर जनता laal singh chaddha का Boycott कर रही है तो सिर्फ laal singh chaddha ही नहीं बल्कि इसके साथ साथ boycott bollywood का ट्रेंड भी जोरों शोरों से सोशल मीडिया पर देखा जा रहा है और वहीं bollywood की तमाम आने वाली पिक्चर्स को लेकर भी अब चलाए जा रहे हैं ट्रेंड, चाहे फिर वो पठान हो या फिर हो रणबीर कपूर की आने वाली ब्रह्मास्त्र। और इसको लेकर भी लोग कह रहे हैं कि इन पिक्चरों का भी Boycott करना बेहद जरूरी है। जहां एक तरफ दो हज़ार 2020 के बाद जिस तरीके से एक लहर उठी है देश में कि नेपोटिज्म से लेकर और तमाम वो लोग जो देश के लिए कभी भी खड़े नहीं होते, देश के लिए कभी भी कोई बयान नहीं देते, देश के कामों में कभी, देश के अच्छे कामों में कभी भी हिस्सा नहीं लेते, आज तमाम उन लोगों की पिक्चर यानी कि बॉलीवुड के तमाम बड़े कलाकारों की पिक्चर जो है वो जनता देखना पसंद नहीं कर रही है। और ये तमाम चीजें शुरू हुई हैं 2020 के बाद और तब से ही बड़े से बड़े स्टार की मूवी जो है वो इसी तरीके से पिटी है, इसी तरीके से फ्लॉप हुई है। और अब नंबर आ चुका है Laal Singh Chaddha का, जहां एक तरफ Aamir Khan ने फिल्म को देखने की की अपील, तो वहीं दूसरी तरफ Kareena Kapoor जो कभी ये कहा करती थी कि मत आइए हमारी फिल्म देखने, हम आपको फोर्स नहीं करते, Kareena Kapoor खान ने भी इस फिल्म को लेकर लोगों से विनती की और कहा कि उन फिल्म लोगों को फिल्म देखनी चाहिए। Aamir Khan और उन्होंने 3 से 4 साल तक वेट किया है, 250 से ज्यादा लोगों ने इस फिल्म में काम किया है, पर आज लोगों की ऊपर Aamir Khan या फिर Kareena Kapoor खान के बयान का कोई भी असर बढ़ता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। और वहीं बड़ा झटका है ये तमाम डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए जो कि आज मुआवजे की मांग कर रहे हैं। मुआवजे की बात कही गई है तमाम डिस्ट्रीब्यूटर्स की तरफ से, और जिनका पैसा अब Aamir Khan और तमाम जो निर्देशक हैं इस फिल्म के उन्हें देना पड़ेगा, जो प्रोड्यूसर्स हैं। और इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि मुआवजे की मांग जो है वो इसीलिए डिस्ट्रीब्यूटर्स की तरफ से की गई है क्योंकि Film Flop होने के चलते डिस्ट्रीब्यूटर्स को भी काफी बड़ा जो है वो नुकसान झेलना पड़ा है इस फिल्म के रिलीज होने के बाद और फ्लॉप होने के चलते, क्योंकि जो उम्मीद जताई जा रही थी, जो पीआर मीडिया और तमाम लोगों की तरफ से खबरें चलाई जा रही थी कि 80% से ज्यादा टिकटें बुक हो चुकी हैं, Boycott का कुछ खासा असर नहीं पड़ेगा Laal Singh Chaddha पर, और इन्हीं तमाम चीजों के चलते डिस्ट्रीब्यूटर्स ने भी खरीदी थी ये फिल्म है, पर आज जिस तरीके से फिल्म Box Office से लेकर कहीं पर भी जलवा नहीं दिखा पा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ जिस तरीके से अब ओटीटी प्लेटफॉर्म्स भी जो हैं वो अब Laal Singh Chaddha को खरीदने से कतरा रहे हैं। और वहीं हम आपको बता दें कि जो भी प्लेटफॉर्म इस पिक्चर को खरीदने की बात कर रहे हैं, जनता उस ओटीटी प्लेटफॉर्म के भी Boycott की बात कर रही है कि किस तरीके से ओटीटी प्लेटफॉर्म के द्वारा पिक्चर्स को प्रमोट किया जा रहा है। तमाम जो कारण हैं वो आज सोशल मीडिया पर हमें दिखाई दे रहे हैं और यही बड़ा कारण है कि पिक्चर रिलीज होने के बावजूद भी Aamir Khan की फिल्म को जो लेकर Boycott शुरू किया गया है जनता के द्वारा, वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। और यही आज Aamir Khan के लिए बन चुका है एक टेंशन की वजह कि एक तरफ डिस्ट्रीब्यूटर्स का पैसा मांगना, मुआवजा मांगना, वहीं दूसरी तरफ जनता आज Aamir Khan की किसी भी बात पर यकीन नहीं कर रही है, चाहे फिर वो घर अपने घर पर तिरंगा लगाएं या फिर वो देशभक्ति की बात करें या फिर Aamir Khan ये कहें कि कुछ लोगों को लगता है कि मैं देश से नफरत करता हूं, पर ऐसा नहीं है, मैं देश से काफी ज्यादा प्यार करता हूं और वहीं Kareena Kapoor के बयान, जिस तरीके से उन्होंने कहा कि हमारी फिल्मों को देखिए, हमारी जो फिल्म है वो बेहद अच्छी है, इसके द्वारा एक अच्छा मैसेज देने की कोशिश की गई है। तो वहीं दूसरी तरफ जो चार लोग मूवी देखने जा भी रहे हैं और उन चार लोगों के द्वारा जो फुटेज अब सामने आई हैं, जो कुछ क्लिप सामने आई हैं, उसको लेकर भी अब लोगों का जो आक्रोश है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कि किस तरीके से इस फिल्म में Aamir Khan हिंदू देवी देवताओं और पूजा पाठ को लेकर करते नजर आ रहे हैं निंदा, और ये कह रहे हैं कि पूजा पाठ करने से होते हैं दंगे और फैलता है मलेरिया, इसीलिए मैं पूजा पाठ नहीं करता, भगवान तो सबके अंदर हैं। इस तरीके से डायलॉग बोलते हुए नजर आए हैं Aamir Khan, जो कि इस फिल्म के अंदर है। और इसको लेकर भी तमाम बवाल मचा हुआ है कि किस तरीके से एक तरफ भारतीय सेना का अपमान किया है Aamir Khan ने Laal Singh Chaddha में, तो वहीं दूसरी तरफ सिख समाज का भी अपमान किया गया है Aamir Khan की तरफ से। तो वहीं कुछ लोगों ने यह भी सवाल उठाया है कि देश और सेना और इन तमाम चीजों को बदनाम करने के लिए Aamir Khan को सिख ही बनना क्यों जरूरी था। और इसी तरीके के तमाम मुद्दे जो हैं जो इस फिल्म से जुड़े हुए हैं, और वहीं Aamir Khan के कुछ पुराने बयान और वही किरण राव जो आज ये बता रही हैं कि Aamir Khan उनकी पिक्चर को फ्लॉप को लेकर और Boycott को लेकर हैं टेंशन में। कभी इन्हीं किरण राव ने 2015 में एक शो के दौरान कहा था कि उन्हें भारत में लगता है डर, और इसी बात पर डिस्कस करते हुए Aamir Khan ने किया था उनकी तमाम बातों का जिक्र। और आज जनता भी कर रही है इन तमाम चीजों को, को टारगेट कि जिन लोगों को लगता है देश में डर, जनता उन लोगों का कभी भी समर्थन नहीं करेगी। और बात जो की जा रही है देशभक्ति और जनता से प्यार की, ये महज एक पीआर स्टंट है अपनी पिक्चर को फेमस करने के लिए, अपनी पिक्चर को हिट बनाने के लिए। पर इस तरीके की चीजें अब काम नहीं आएंगी, क्योंकि जनता जो है वो हर एक चीज को संभाल कर रखती है। पुराना बयान हो वो भी आज सोशल मीडिया पर निकल कर सामने आ रहे हैं Aamir Khan के, चाहे फिर वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर हो या फिर हो भारत को लेकर। तमाम इस तरीके की चीजें हैं जो आज बन चुकी हैं Aamir Khan को, Aamir Khan की समस्या का कारण कि आखिरकार क्यों हो रही है Aamir Khan की ये फिल्म Laal Singh Chaddha इतनी बुरी तरीके से फ्लॉप। फ्लॉप होगी क्या, हो चुकी है। जिस तरीके से कलेक्शन नजर आया है इस फिल्म का कि चार दिन में महज सैंतीस करोड़ रुपए कमाए गए हैं इस फिल्म के द्वारा, जो कि ये पहले Aamir Khan की फ्लॉप से फ्लॉप पिक्चर भी पहले ही दिन इससे भी ज्यादा कमाई कर लिया करती थी, पर अब शायद दिन बदल चुके हैं और जनता जो Boycott, जिसको अभी तक पीआर मीडिया और Aamir Khan नहीं ले रहे थे सीरियसली, आज उसी Boycott ने डुबा दिया है Aamir Khan की इस पिक्चर Laal Singh Chaddha को। खैर, इस मुद्दे पर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।